दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, कैसे इनको क्रिएट किया जाता है और क्यों क्लासेस का यूज़ किया जाता है, क्लासेस और ऑब्जेक्ट का सिंटैक्स क्या है, मेंबर फंक्शन क्या होते हैं, डाटा मेंबर किसे कहते हैं, एक्सेस मॉडिफायर किसे कहते हैं। ये सारा कुछ गाइज आपको एक सिंपल सी एग्जांपल देके मैं सारा कुछ क्लियर कर दूंगा, तो आपने इसके हवाले से ज़रा भी परेशान नहीं होना। और गाइज अगर आपने अब तक मेरी ऊप की प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया तो आप उसको भी एक्सेस कर सकते हैं, उसमें मैं ऊप फुल डिटेल में स्टार्ट से लेके एंड तक पढ़ाने वाला हूँ। तो गाइज ये विजुअल स्टूडियो कोड मेरे सामने ओपन है। सबसे पहले मैं आपको क्लास बनाना सिखाऊंगा, उसका जो बेसिक सिंटैक्स है वो बताऊंगा और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि हमें क्लास की ज़रूरत क्यों पड़ी, हम क्लास का क्यों यूज़ करते हैं। तो गाइस ये विजुअल स्टूडियो कोड मेरे सामने ओपन है। मैंने अब तक क्या किया है, मैंने सी प्लस प्लस का बेसिक सिंटैक्स लिखा है और सिंटैक्स गाइस मैंने एक फाइल में लिखा है जिसका नाम है लेक्चर वन, लेक वन के नाम से आप देख सकते हैं और इसकी एक्सटेंशन है डॉट सी पी पी। अब तक गाइस मैंने यही किया है। तो आइए गाइस अब मैं आपको आपकी पहली क्लास बनाना सिखाता हूँ कि आप अपनी क्लास कैसे बना सकते हैं। तो गाइस आपने करना क्या है, आपने जो मेन फंक्शन है उसके ऊपर आपने क्लास का कीवर्ड लिखना है और अपनी क्लास का नेम लिखना है। अभी के लिए मैं अपनी क्लास का नेम लिख रहा हूँ बैंक के नाम से। आप A B C D E F G hello employee या कुछ भी लिख सकते हैं। और उसके बाद गाइज आपने करली ब्रैकेट लगानी है और उसके बाद यहाँ पर आपने सेमी कॉलन लगाना है। तो गाइज यही आपका क्लास का बेसिक सिंटैक्स था कि आपने क्लास लिखनी है, क्लास का नेम लिखना है जो कि मैंने अभी बैंक लिखा है, करली ब्रैकेट लगानी है और उसके एंड में सेमी कॉलन लगाना है। ये आपका बेसिक क्लास का सिंटैक्स है। और गाइज इस टॉपिक के स्टार्ट में मैंने आपको एक बात बताई थी कि मैं आपको बताऊंगा कि, कि एक्सेस स्पेसिफायर किसे कहते हैं। तो गाइज जब क्लासेस हम बना रहे होते हैं उसके अंदर हम लोग प्राइवेट और पब्लिक एक्सेस स्पेसिफायर मेंशन करते हैं। मैं आपको पहले करके दिखाता हूँ। तो गाइज यहाँ पर मैं लिखूंगा प्राइवेट और इसके बाद गाइज आपने लगाना है कोलन और इसी को मैं कॉपी करके पेस्ट करूँगा और यहाँ प्राइवेट की जगह पब्लिक लिख दूंगा, पी यू बी, ये पब्लिक लिख दिया मैंने, इसको सेव किया। तो गाइज कोई भी आपसे पूछे एक्सेस स्पेसिफायर किसे कहते हैं, आपने कहना है ये जो पब्लिक और प्राइवेट होता है इसको एक्सेस स्पेसिफायर कहते हैं। एक्सेस स्पेसिफायर में बस इतना ही था। तो गाइज आगे कोड लिखने से पहले अब मैं आपको बताता हूँ कि हमें क्लासेस की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो गाइज आपने ऊप सीखने से पहले बेसिक सी प्लस प्लस जो है वो तो आपने सीखी होगी। तो जो सी प्लस प्लस में आपने एक चीज़ सीखी होगी स्ट्रक्चर्स के नाम से, स्ट्रक्ट जिसे कहते हैं। तो गाइज जैसे सी प्लस प्लस में स्ट्रक्चर्स यूज़ होते हैं, क्लासेस भी सेम वही काम करती हैं, वैसे ही यूज़ होते हैं। आप स्ट्रक्चर को भी ऊपर डिफाइन कर देते थे और नीचे कहीं भी उसको यूज़ कर लेते थे। इसी तरीके से गाइज आप क्लास को भी ऊपर डिफाइन कर देते हैं और इसको कहीं भी अपने प्रोग्राम के अंदर मेन, ये जो ये मेन है इसके अंदर कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस फिर क्लासेस क्यों बनाई गई? जब सारा काम स्ट्रक्चर के थ्रू ही हो सकता था तो क्लासेस का फ़ायदा क्या है? तो गाइस जो क्लासेस का मेजर और सब, सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसमें हम डाटा की हाइडिंग कर सकते हैं। अब इस बात का क्या मतलब है, मैं आपको ये एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो गाइस मैं आपको एक इसकी रियल एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ कि आपकी एक फेसबुक है, उसका एक ईमेल होता है और एक पासवर्ड होता है। जो ईमेल होता है वो पब्लिक होता है, वो आप किसी को भी बता सकते हैं, लेकिन जो पासवर्ड होता है वो प्राइवेट होता है, राइट। तो पासवर्ड आप हर किसी को नहीं बता सकते, वो सिर्फ आपको पता होना चाहिए, राइट। तो गाइज इसीलिए क्लासेस बनाई गई। तो गाइज ऐसी इन्फॉर्मेशन जो कि मेरी प्राइवेट इन्फॉर्मेशन है, जो कि मैं नहीं चाहता हर कोई एसेस करे, उसको मैं प्राइवेट के अंदर मेंशन करूंगा, और जो कि कोई भी एसेस कर सके, जैसे कि ईमेल, मेरा नेम, मेरा लास्ट नेम, मेरा फर्स्ट नेम, वो मैं पब्लिक में मेंशन कर दूंगा। तो गाइज इसीलिए क्लासेस बनाई गई। स्ट्रक्चर में आप ये काम नहीं कर सकते थे, उसमें आपने जो भी लिख दिया है हर कोई एसेस कर सकता था, लेकिन क्लासेस में आप अपनी डाटा को हाइड कर सकते हैं, जो चीज़ आप दिखाना चाहें वो दिखा सकते हैं, जो चीज़ आप छुपाना चाहें वो छुपा सकते हैं। तो आई होप गाइज आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। और ये जो मैंने अब लिखा है मैं इसको हटाता हूँ और अपना आगे का कोड अब आपको लिखना सिखाता हूँ। तो गाइज जैसा कि मेरी क्लास का नेम बैंक है, तो मैं यहाँ पर एक वेरिएबल बनाऊंगा int अमाउंट इक्वल टू 50। मैंने इसको सेव किया। तो गाइज अब मैं आपको दूसरा कॉन्सेप्ट बता दूं कि डाटा मेंबर किसको कहते हैं। तो गाइज जो भी आप अपने क्लासेस के अंदर वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, इधर मैंने अभी अमाउंट किया, इसको डाटा मेंबर कहते हैं। तो गाइज बैंक के बारे में मैं आपको अब थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं कि बैंक, अ, की जो इन्फॉर्मेशन है उसमें जो मेरी अमाउंट है वो मेरी प्राइवेट चीज़ है। तो गाइज किसी का भी बैंक अकाउंट होगा, उसकी जो अमाउंट उसके बैंक के अंदर पड़ी होगी वो उसकी प्राइवेट चीज़ होगी, राइट। तो इसीलिए मैंने एक बैंक की क्लास बनाई और उसके अंदर जो अमाउंट है उसका एक वेरिएबल बनाया और उसको प्राइवेट में रख दिया। आई होप आपको यहाँ तक समझ आ गई होगी। और गाइज अगर अब मैं अपनी अमाउंट खुद देखना चाहूँ तो वो मैं कैसे देखूंगा, उसके लिए मैं एक फंक्शन बनाऊंगा जो कि पब्लिक में होगा। तो गाइज मैं लिखूंगा इंट डिस्प्ले, यहाँ पे मैंने अपने फंक्शन को बनाया सी आउट योर अमाउंट इज, और गाइज यहाँ पर मैं अपना अमाउंट का जो मेरा वेरिएबल है उसको मेंशन कर दूंगा। तो गाइज मैं आपको एक बात बता दूं कि जो आप जो भी वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे amount, for example A B C D या जो भी जिस भी नेम से आपने किया है, आप उसको इस क्लास के अंदर कहीं भी एसेस कर सकते हैं, लेकिन उसको इस क्लास के बाहर एसेस नहीं कर सकते क्योंकि वो प्राइवेट है। लेकिन जो चीज़ पब्लिक में है आप, आप उसको कहीं पर भी इवन मेन में भी असेस कर सकते हैं। और गाइस जब मैं यहाँ पर लिखूंगा एंडल, इसको सेव करूंगा, तो गाइस यहाँ तक अब हमारी एक क्लास बन चुकी है। तो अब हम इसको असेस करते हैं। तो असेस मैं किस तरह करूँगा, मैं यहाँ पर आऊँगा। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले आपने अपनी क्लास का नेम लिखना है। मेरी क्लास का नेम था बैंक, और फॉर एग्जांपल मेरा नेम, फॉर एग्जांपल मेरा नेम है जॉन।
तो जो भी आप यहाँ पर लिखना चाहें, जिस भी नेम से बनाना चाहें आप उसको बना सकते हैं। और यहाँ पर मैं लिख लूँगा सेमी कोलन, इसको मैंने सेव किया। तो गाइस अब ये जो जॉन है इसके अंदर ये मेरी class आ चुकी है, तो इसके जो पब्लिक methods हैं उसको मैं एसेस कर सकता हूँ। तो वो मैं कैसे करूँगा, मैं लिखूँगा यहाँ पर जॉन डॉट डिस्प्ले और इसको मैं यहाँ पर सेव कर दूंगा और यहाँ पर सेमी कोलन सेव किया। और गाइज़ अब हम इसको रन करके देखते हैं। तो गाइज़ रन करने के लिए मैंने इसके अंदर एक एक्सटेंशन की हुई है कोड रनर के नाम से, तो आप इसको कर सकते हैं। जब आप इसको करेंगे तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर एक बटन आ जाएगा, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे और बूम गाइज आप देख सकते हैं योर अमाउंट इज़ 50। मैं अपनी अमाउंट जानना चाहता था तो मैंने यहाँ पर अपने फंक्शन को कॉल किया तो यहाँ पर वो मेरी अमाउंट जो भी थी उसने मुझे दिखा दी। लेकिन आप देखें अगर मैं अमाउंट को यहाँ पर लिखूं जो कि मेरा प्राइवेट है, मैं यहाँ पर सेव करूँ, अब मैं इसको रन करके आपको दिखाता हूँ और बूम गाइज आप देख सकते हैं इसमें एरर आ चुका है। ये देखें गाइज आप देख सकते हैं amount is private within this context, तो मतलब आप अमाउंट को डायरेक्ट एसेस नहीं कर सकते, राइट। आई होप आपको गाइज यहाँ तक समझ आ गई होगी। और गाइज जो भी आप फंक्शन अपने class के अंदर मेंशन करते हैं, जैसे मैंने डिस्प्ले किया, इसको कहते हैं मेंबर फंक्शन। तो आई होप गाइज आपको ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। और फिर भी कोई भी कंफ्यूजन हो किसी भी हवाले से आप डायरेक्ट मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, उसका नाम और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। तो गाइज इसको अब मैं यहाँ से क्लोज करता हूँ और मैं आपको एक और class बनाकर दिखाता हूँ। इसी को मैं चेंज करता हूँ स्टूडेंट के नेम से, स्टूडेंट। यहाँ पर गाइज अब मैं इसको कर दूंगा रोल नंबर। जो मेरा रोल नंबर है वो फॉर एग्जांपल 50 ही है और इसको मैं यहाँ पर रोल नंबर कर दूंगा योर रोल नंबर। तो गाइज अब मैं इसको दोबारा चलाकर आपको दिखाता हूँ। और गाइज उससे पहले क्योंकि मैंने अपनी class का नेम अब स्टूडेंट कर दिया तो मैं यहाँ पर स्टूडेंट कर दूंगा इसको भी, स्टूडेंट जॉन ही रहेगा, जॉन डॉट डिस्प्ले। तो अब मैं इसको रन करके दिखाऊंगा और बूम गाइज आप देख सकते हैं your roll number is 50। Class का नेम स्टूडेंट मैंने इसलिए रखा है ताकि आप ताकि आपके लिए ज़्यादा सिंपल हो जाए। बैंक वाली एग्जांपल मैं सोच रहा था, काम तो यही था, लेकिन आप कहीं ओवर थिंकिंग ना करने लग जाएं, आपको मुश्किल ना लगने लग जाए, इसीलिए मैंने इसको स्टूडेंट कर दिया। और अब आप चाहते हैं मेरा रोल नंबर कोई भी बाहर से एसेस ना कर सके, मतलब डायरेक्ट एसेस ना कर सके मेन से, तो आपने एक फंक्शन बना दिया डिस्प्ले के नेम से। अब जो भी आपका रोल नंबर देखना चाहता है वो डिस्प्ले को कॉल करेगा और रोल नंबर यहाँ पर आ जाएगा। तो आई होप गाइज आपको इस चीज़ की समझ आ गई होगी। तो गाइज फॉर एग्जांपल अब मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरा फंक्शन है पब्लिक का, इसको मैं बाहर बनाऊँ, इसके अंदर यहाँ पर ही ना बनाऊँ, class के बाहर बनाऊँ ताकि मेरा कोड क्लीन रहे। तो गाइज मैं क्या करूँगा, मैं अपनी class के बाहर आऊँगा। मेरी class कहाँ पर ख़त्म हो रही है, यहाँ पर मेरी class बेसिकली ख़त्म हो रही है। तो मैं क्या लिखूँगा, मैं लिखूँगा इंट। उसके बाद गाइज आप अपनी class का नेम लिखेंगे और मेरी class का नेम क्या था, स्टूडेंट था, तो मैं लिखूंगा स्टूडेंट। उसके बाद गाइज आपने दो दफ़ा कोलन लगाना है और उसके बाद गाइज आपने, अ, जो फंक्शन है उसका नेम लिखना है और उसके बाद गाइज आप जो भी कोड इसके अंदर लिखा हुआ था वो सारा का सारा आपने यहाँ पर मेंशन कर देना है और यहाँ से इसको हटा देते हैं। सेव किया, यहाँ पर सेमी कॉलन और बूम गाइज आप देख सकते हैं अब मेरा कोड कितना क्लीन हो चुका है। मैं जो भी फंक्शन, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर जितने भी फंक्शन लिखना चाहूँ मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ और उस फंक्शन की जो डेफिनेशन है मत-, वो यहाँ पर लिख दूँ। फंक्शन की डेफिनेशन का मतलब है जो फंक्शन का कोड है वो मैं यहाँ नीचे मेंशन कर दूँ। तो गाइज अब मैं आपको इसको दोबारा रन करके दिखाता हूँ और बूम गाइज आप देख सकते हैं ये बिल्कुल सही तरीके से रन हुआ है। योर रोल नंबर इज़ 50, ये बिल्कुल सही तरीके से आ चुका है। और गाइज अब मैं आपको एक और बात बता दूं कि ये जैसे ये क्लासेस हैं, राइट, ये class का नेम है स्टूडेंट। तो गाइज ये जो स्टूडेंट के आगे मैंने जॉन लिखा है इसको Object कहते हैं। आप एक से ज़्यादा भी Object बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिखता हूँ अली, इसको मैंने सेव किया तो मैं यहाँ पे अब अली को कॉल करता हूँ, यहाँ पर अली डॉट डिस्प्ले, राइट। अब मैं आपको इसको दोबारा रन करके दिखाता हूँ और बूम गाइज आप देख सकते हैं ये दो दफ़ा रन हुआ है, एक दफ़ा योर रोल नंबर इज़ 50, योर रोल नंबर इज़ 50, एक दफ़ा जॉन के लिए, एक दफ़ा अली के लिए। और जॉन और अली बेसिकली Objects हैं इस Class के, राइट। तो आई होप गाइज आपको ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। तो गाइज अब मैं आपको सेटर और गेटर फंक्शन बनाना सिखाऊंगा। मतलब अगर आप यहाँ से कोई आर्गूमेंट भेजना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे कुछ भी आर्गूमेंट आप भेज रहे हैं और वो यहाँ से आप इसको, अ, ले लें, राइट। तब मैं आपको वो चीज़ बनाना सिखाऊंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज मैं ऊपर आता हूँ। जैसे गाइज मैंने यहाँ पर रोल नंबर लिखा है, अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा नेम कोमा सेक्शन। तो गाइज मैं इसको सेव करूँगा। उसके बाद गाइज मैं क्या करूँगा, मैं इस फंक्शन का नेम कर दूंगा गेट डाटा के नाम से, गेट डाटा। और गाइज यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर भी पेस्ट कर दूंगा, राइट। उसके बाद गाइज मैं क्या करूँगा, मैं इसी लाइन को कॉपी करके पेस्ट करूँगा नीचे दो दफ़ा और यहाँ पर लिखूंगा योर नेम और योर सेक्शन। और गाइज यहाँ पर मैं सेक्शन कर दूंगा और गाइज नेम की जगह मैं यहाँ पर नेम कर दूंगा। आई होप गाइज आपको यहाँ तक समझ आ गई होगी। जो variable मैंने ऊपर डिक्लेयर किया है उसको बस मैंने यहाँ पर नीचे मेंशन कर दिया है। और गाइज इसी तरीके से मैं यहाँ पर एक फंक्शन बनाऊंगा इंट सेट डाटा के नाम से। और गाइज अभी आपको कोई भी किसी भी हवाले से कंफ्यूजन आ रही है जहन में तो आप, अ, तो गाइज आप परेशान ना हो, क्योंकि अभी मैं आपको जब सेट, सेट डाटा बनाकर दिखाऊंगा और सारा का सारा प्रोग्राम रन करके दिखाऊंगा और फिर एक दफ़ा दोबारा समझाऊंगा तो आपको सारी की सारी समझ आ जाएगी। तो आपने इसके लिहाज से ज़रा भी परेशान नहीं होना। तो गाइज मैं इसी लाइन को दोबारा कॉपी करूँगा। तो गाइज जैसे हमने अपना गेटर फंक्शन बनाया है उसी तरीके से अब हम लोग अपना सेटर फंक्शन बनाएंगे जिसमें हम लोग अपनी रोल नंबर, नेम और सेक्शन की वैल्यू सेट करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज यहाँ पर मैं अपने फंक्शन का नेम रखूँगा इंट सेट डाटा। इसके अंदर बेसिकली हम लोगों ने अपने तीन आर्गूमेंट्स लेने हैं, राइट। एक गाइज हमने लेना है अपना रोल नंबर, तो इसके अंदर मैं लिख लूँगा रोल वन। दूसरा गाइज हमने लेना है अपना नेम, और तीसरा गाइज हमने लेना है अपना सेक्शन, राइट। और गाइज मैंने एक गलती की है क्योंकि हमारा नेम और जो सेक्शन है वो स्ट्रिंग में होना है, तो इसको गाइज मैंने अपने स्ट्रिंग में मेंशन करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा, इसको कट करके नेम कोमा, और यहाँ पर भी मैं इसको कट करके लिख दूँगा सेक्शन, इसको पेस्ट कर दूँगा और यहाँ से मैं इसको हटा दूँगा और यहाँ पर सेमी कॉलन। और ये बिल्कुल ठीक हो चुका है। और क्योंकि नेम हमारा स्ट्रिंग है तो मैं यहाँ पर भी स्ट्रिंग लिखूँगा और इसी तरीके से यहाँ पर भी स्ट्रिंग लिखूँगा, इसको सेव करूँगा और एंड में सेमी कॉलन। और गाइज अब मैं अपनी फंक्शन की बेसिकली डेफिनेशन लिखूँगा। डेफिनेशन मतलब अपना फंक्शन बनाऊँगा। और एक दफ़ा मैं आपको सारा जब बना लूँगा, आपको सारा समझाऊँगा, तो आपने इसके लिहाज से ज़रा भी परेशान नहीं होना कि अभी हम लोग को समझ नहीं आ रहा, राइट। मैं सेम ये लाइन कॉपी करूँगा, यहाँ पर पेस्ट करूँगा और अपना एक फंक्शन बनाऊँगा। इसके अंदर बेसिकली मैं क्या करूँगा, जो मेरा रोल नंबर होगा वो इक्वल टू रोल वन के हो जाएगा। सेव किया और इसी तरीके से मैं इन दोनों को कॉपी करके नीचे पेस्ट करूँगा। और गाइस यहाँ पर मैं नेम वन और सेक्शन वन कर दूंगा और यहाँ पर भी नेम वन सेक्शन वन, क्योंकि नेम तो ऑलरेडी मेरा एक वेरिएबल का नेम है तो ये कन्फ्लिक्ट करेगा इस वजह से। और गाइस यहाँ पर मैं लिखूँगा नेम और यहाँ पर नेम वन, यहाँ पर सेक्शन और यहाँ पर सेक्शन वन। और गाइस यहाँ पर अब आ जाएगा सेमी कॉलन, तीनों के आगे मैंने सेव किया। तो गाइस एक दफ़ा जब मैं इसको रन करके दिखाऊंगा और दोबारा एक दफ़ा समझाऊंगा तो आपको एक दफ़ा दोबारा बेहतर समझ आ जाएगी, तो आपने ज़रा भी परेशान नहीं होना। तो गाइस बेसिकली अब मेरा सेटर फंक्शन भी बन चुका है और गेटर फंक्शन भी बन चुका है। तो अब मैं नीचे आकर इसको कॉल करूँगा, तो मैं यहाँ से अली को हटाता हूँ और यहाँ से जो मेरे फंक्शन का नेम है, एक का नाम है setter function, sorry setter set data, और दूसरे का नाम है गेट डाटा। और जो हमारा Object है उसका नेम है जॉन, तो मैं इधर भी गाइस लिख दूंगा जॉन। मैंने सेव किया। तो गाइस बेसिकली हम लोग अपने सेट डाटा में तीन आर्गुमेंट्स ले रहे हैं, पहला अपना रोल नंबर, दूसरा अपना नेम और तीसरा अपना सेक्शन, राइट। तो सबसे पहले गाइस मैं अपना रोल नंबर लिखूंगा। फॉर एग्जांपल मेरा रोल नंबर है फोर्टी और उसके बाद मैं अपना नेम लिखूंगा, मेरा नेम है जॉन। और गाइस मेरा जो सेक्शन है वो है ए सेक्शन। तो मैं इसको सेव करता हूँ और गाइज अब मैं आपको इसको रन करके दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको एक और दफ़ा इसको समझा दूंगा। तो गाइज मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और बूम गाइज आप देख सकते हैं ये बिल्कुल सही तरीके से रन हो चुका है। मेरा जो नेम है वो, सॉरी जो मेरा रोल नंबर है, जो मेरा रोल नंबर है वो फोर्टी है, मेरा नेम है जॉन और मेरा सेक्शन है वो ए है। अब गाइज मैं आपको इसको समझाता हूँ। तो गाइज बेसिकली क्या होगा, मैंने अपनी एक जॉन के नेम से Object बना दिया और मैंने और मैंने सेट डाटा किया। जब सेट डाटा कॉल होगा यहाँ से तो सबसे पहले फोर्टी जॉन और ए को भेजेगा। तो सेट डाटा से यहाँ से 40 जाएगा तो यहाँ पर 40 गया, यहाँ पर गया जॉन और यहाँ पर गया सेक्शन ए। जो वैल्यू मैंने आर्गूमेंट में दी हैं वो सारी वैल्यू मेरे variables जो मैंने डिक्लेयर किए हैं उनमें सेट कर देगा। तो गाइज मैंने यहाँ से 40 भेजा, वो 40 इधर आया और यहाँ से गाइज वो इसके अंदर सेट हो गया, राइट। इसी तरीके से मेरा नेम भी आया और सेक्शन भी आया, वो यहाँ पर आया, यहाँ पर आया और यहाँ से इसको इसने सेट कर दिया, राइट। और गाइज जब सेट हो गए हैं उसके बाद जब मैंने इसको गेट किया, गेट के अंदर मैंने अपना, अ, जो बेसिक मेरे variable थे जिनका नेम मैंने ऊपर डिक्लेयर किया था, ये देखें, उनको मैंने यहाँ पर बस सी आउट कर लिया और वो बिल्कुल सही तरीके से चल गए हैं। तो गाइस फिर भी इसके लिहाज से कोई भी कन्फ्यूजन हो आप डायरेक्ट मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, उसका नाम और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, नहीं तो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। So thank you so much guys, you all have a good day.